नमस्कार, मैं युवराज, आप देख रहे हैं democratic live. इस वक्त मैं साबरचक पंचायत में अकबरपुर गांव में हूं और हमारे साथ जितेंद्र जी मौजूद हैं। सबसे पहला सवाल हम आपसे ये करेंगे कि मुखिया जब बनते हैं लोग तो छोटे-छोटे काम के लिए मुखिया जी पैसा लेते हैं। जैसे बात कर लें इंदिरा आवास की, वृद्धा पेंशन की, लेबर कार्ड की, तो इसके लिए लोग प-, जो मुखिया बनते हैं वो पैसा लेते हैं। अगर आप मुखिया बनेंगे तो आप अपने जनता के लिए क्या करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो सभी को मेरे मेरे तरफ से सभी को तहे दिल से नमस्कार करता हूँ, पूरे साबरचक पंचायत के मतदाता गण को, ठीक है।
जी।
और जो मतलब पूरे साबरचक के पंचायत जितना भी लोग हैं सब मेरा परिवार है, ठीक है।
जी।
तो जहाँ आप मतलब बात बोल रहे हैं सरकारी मतलब इंदिरा आवास ये सब में मतलब पैसा जो लगता है वो तो लगता है, ठीक है।
जी। जी। हम्म।
लेकिन यहाँ आदमी जो पिछले बार जो पिछले मतलब मुखिया जी जो हैं वो पंचायत को ऐसा बना चुके हैं, माने खाली पैसा मतलब खींचने का काम।
हम्म। हम्म। जी।
कोई भी सरकारी योजना हो उसमें पैसा लगेगा।
जी। हम्म। जी।
जैसे इंदिरा आवास में आज अगर बात किया जाए तो जिस समय पैंतीस हज़ार रुपया पास होता था उस समय पाँच हज़ार रुपया लेते थे, आज तो डेढ़ लाख है।
जी।
अब वो तो वही बताएंगे कि कितना परसेंट वो लेते हैं और लिए भी हैं, तो इसको तो हम होने नहीं देंगे।
जी। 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 आज 2 अक्टूबर है, गांधी जयंती है, गांधी जी का, अ, बात कर लें, क्योंकि, अ, अगर महिलाओं की बात करें, महिलाओं के सम्मान की बात करें, तो गांधी जी का सपना था कि हर गांव हर घर स्वच्छ हो, लेकिन आज भी कई पंचायत ऐसे हैं कि उनके घर में शौचालय नहीं है।
हम्म।
अगर शौचालय है भी तो मुखिया जी उसके लिए रकम लेते हैं तो शौचालय बन पाता है, जो रकम नहीं दे पाते उनके घर में शौचालय नहीं बन पाता है। तो आप, अ, गांधी जी का सपना कैसे पूरा करेंगे?
देखिए, आज दो अक्टूबर है और गांधी जयंती है। हम गांधीवाद हैं, है ना, क्योंकि गांधी जी का सपना था कि जो मेरा भारत बने वो सब स्वच्छ बने।
जी। जी।
जो उनका चश्मा है, चश्मा का जो लोगो है उसमें लिखा हुआ है स्वच्छ भारत अभियान, है ना।
हम्म। जी। जी।
उसमें आज के डेट में दूसरे पंचायत का तो बात छोड़ दिया जाए, पहले साबरचक पंचायत जो आदर्श पंचायत है, इस इसी का हम बात करते हैं।
जी।
यहाँ पर शौचालय बनाने के लिए पाँच हज़ार रुपया से चार हज़ार, पाँच हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपया लिया जाता है।
जी। जी।
लेकिन क्या बारह हज़ार रुपया में शौचालय बनता है?
नहीं।
नहीं बनता है। इसमें भी घुसखोरी है, इसको भी हमको ख़त्म करना है।
जी।
और महिलाओं से ज़्यादा मतलब पुरुष है कि कहीं भी मतलब कि जा सकता है, है ना।
जी।
लेकिन औरत जो होती है, जो महिलाओं होती है, वो हमारा इज्जत है।
जी।
अगर उन्हीं का ध्यान नहीं रखा जाए तो फिर हमको होने का कोई मतलब ही नहीं है।
जी। जी।
तो इसीलिए हम, मेरा एक अभियान रहेगा स्वच्छ भारत का, तो वो मतलब अभियान है, अभी चल रहा है, लेकिन मेरा मतलब अभियान रहेगा कि स्वच्छ पंचायत हो और इसके लिए हमको जो करना रहेगा करेंगे।
जी।
हर घर में शौचालय बनवाएंगे, उसके लिए कहीं भी जाना होगा हम जाएंगे।
जी। आप युवा हैं और युवा के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत होती है सरकारी स्कूल में अगर बात करें, सरकारी स्कूल में वो पढ़ते तो हैं, लेकिन जब उनकी सर्टिफिकेट लेने की बात आती है तो मास्टर साहब भी उसके लिए पैसा लेते हैं। कोई सर्टिफिकेट देने की बात अगर वो टीसी मांगे, चाहे अपना सर्टिफिकेट मांगे, ओरिजिनल सर्टिफिकेट मांगे, तो प्लस टू की बात कर रहे हैं, तो उसमें मास्टर साहब पैसा लेते हैं। अगर आप मुखिया बनेंगे तो इसको कैसे सुधारेंगे?
देखिए, पैसा लेना नहीं चाहिए, क्योंकि जो बच्चा पढ़ता है तो उसमें स्कूल का ही लाभ होता है।
जी। जी।
अगर बच्चा ज़्यादा मार्क्स लाता है, अच्छी तरह से पढ़ाई करता है, कोई डिग्री लाता है, तो उसमें हर मास्टर का या प्रिंसिपल का सभी का सहयोग होता है, है ना।
जी। जी।
तो उसमें कोई पैसा नहीं लिया जा, मतलब लेना नहीं चाहिए कोई भी पैसा। इसलिए कि अगर आज ही हम अगर पैसा लेना या देना बंद नहीं करेंगे ना, तो आगे बहुत भयावह स्थिति हो जाएगी। आज भी है, कोई छात्रवृत्ति मिलता है तो उसमें भी पैसा लिया जाता है। पता लगाए हैं हम पूरे पंचायत में, सरकारी जितना भी मतलब स्कूल है उसमें हर स्कूल में मतलब पैसा लेके हर चीज़ दिया जाता है। ड्रेस हो गया तो पैसा दीजिएगा तो मिलेगा, साइकिल योजना हो गया, वो सब में पैसा लगेगा, वो सब लेते हैं, लेकिन ये सब हम चलने नहीं देंगे, चाहे जो हो जाए।
साइकिल योजना हो गया, जी सर, एक और अगर गरीब की बात करें, जो भूमिहीन गरीब हैं, जिनके पास ज़मीन नहीं है, लेकिन कहीं सरकारी ज़मीन पे वो अपना तंबू छाड़ के रह रहे हैं, अगर आप मुखिया बनेंगे तो भूमिहीन लोगों के लिए क्या काम करेंगे?
देखिए, भूमिहीन होना ऊपर से कोई लिख के नहीं आता है कि हम भूमिहीन हैं, है ना।
जी।
यहाँ पर लोग बना देते हैं, जो नीचे स्तर के लोग हैं उनको क्या किया जाता है कि बता दिया जाता है, इंडिकेट किया जाता है कि हम आप इसी तक हो, इससे ज़्यादा जानने की आपको ज़रूरत नहीं है। यहाँ वही चलता है, पैसा दीजिए, मतलब पैसा देंगे, जो यहाँ के कैंडिडेट हैं बहुत सा है, पैसा बांटेंगे, दारू बांटेंगे, मुर्गा बांटेंगे।
नहीं सर, मेरा ये सवाल है कि भूमिहीन का मतलब जिनके पास किसी तरह का ज़मीन नहीं है, थोड़ा सा भी ज़मीन नहीं है और सरकार की योजना है, लेकिन मुखिया जी उस पर पहल नहीं करते।
हाँ, वही चीज़ हम बोल मेरा जो बोल, हाँ, वही चीज़ हम बोल रहे हैं, पूरा तोड़ के हम वही चीज़ बताना चाह रहे हैं, ठीक है। यहाँ क्या करते हैं कि पूरा पैसा मतलब वोट दीजिए, पैसा पैसा यहाँ देंगे आदमी और वोट लेंगे।
जब उनका भूमिहीन के जो बारी आ जाता है कि इनको कुछ घर व्यवस्था किया जाए तो उसके लिए काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये तो पैसा दिए हुए हैं ना।
जी। हाँ।
तो ये जो पैसा आता है, ऐसा नहीं है, यहाँ पंचायत में भूमिहीन के लिए भी पैसा आता है कि उनको बना के मतलब आवास दिया जाए, जिसको पीएम आवास के तहत भी मिलता है।
जी। जी।
तो यहाँ पर हमको नहीं लगता है कि कोई मुखिया जी को पता भी होगा कि पीएम आवास में भी मिलता है।
जी। जी।
जि, जिसको गरमजरुआ ज़मीन बोला जाता है, उसको सरकारी जो योजना आता है उसमें मुखिया जी अपने ब्लॉक में जाके अगर वो एप्लीकेशन लिखें कि ये भूमिहीन मतलब ये ख़त्म है, ये ज़मीन जो है ये बंजर है और गरमजरुआ ज़मीन है, तो अगर ये बताएंगे कोई तब तो वहाँ से कोई काम करेगा, ये बताते नहीं है।
जी। जी। जी।
लेकिन हम जो हैं हम हर कोई को बराबर और समान लेके चलेंगे, ऊंचा स्तर के हों या नीचे स्तर के हों, सभी के लिए हम समान लेके चलेंगे, क्योंकि भूमिहीन होना ऊपर नहीं लिखा है, नीचे लिखते हैं लोग, है ना।
जी। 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 जी।
बड़ा आदमी होता है तो वो नीचे स्तर के लोग को दबाना चाहते हैं, लेकिन हम दबाने वाला काम नहीं होने देंगे। और उन्हीं के आवाज़ के लिए ये बेटा जितेंद्र कुमार राय खड़ा हुआ है और वो सभी का सहयोग मिल रहा है।
युवाओं को रोजगार की बात करें तो उसको रोजगार से कैसे जोड़ेंगे आप?
देखिए, युवाओं के रोजगार के बात रहा तो अगर पढ़े लिखे लोग हैं तो प्राइवेट सेक्टर बहुत सा है जिसमें अच्छा वेतन मिलता है, पीएफ तब कटता है अब।
जी। जी।
और जहाँ रहा शिक्षण है, मतलब पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उनके लिए मनरेगा है, मनरेगा का कार्ड बना हुआ है बारह सौ करीब, और उसमें भी काम हो सकता है, लेकिन यहाँ कुछ नहीं होता है।
जी।
यहाँ जेसीबी से काम होता है ताकि पैसा बचे। और जिनका डाटा बना हुआ है, बारह सौ लोगों का पूरे पंचायत में डाटा है, वो जो डाटा बना हुआ है वो पैसा नहीं पहुंच पाता है सभी के पास। तो ये काम को हमको हटाना है, डायरेक्ट काम मजदूर को देना है, ना कि जेसीबी के। और मजदूर का काम है कि जैसे मट्टी भराई हो गया कहीं भी, चाहे नाला मतलब उड़ाही करवाना है, वो सब के लिए पैसा आता है, लेकिन यहाँ पर किसी को रोजगार नहीं मिलता है।
जी। जी।
ये हमको रोजगार देना है, चाहे किसी भी हालत में देना पड़े।
लघु उद्योग से जोड़ के अगर युवाओं को जोड़ा जाए तो मुखिया जी कई लोगों को रोजगार दे सकते हैं, महिलाओं को काम दे सकते हैं, लेकिन लघु उद्योग से ना तो मुखिया जी किसी को बताते हैं, ना जागरूक करते हैं, ना तो रोजगार से जुड़ पाते हैं। अगर आप बनते हैं तो लघु लघु उद्योग से कैसे जोड़ेंगे युवाओं को और महिलाओं को?
देखिए, हम पहले भी हम पहले भी बता चुके हैं कि महिलाओं के लिए हम लघु उद्योग का भी व्यवस्था कर रहे हैं, बात किए हुए हैं, जो दालमोट बनाने वाला फैक्ट्री है और प्लस पत्तल उत्तल जो थर्मोकोल का बनता है, उसके लिए भी बात किए हुए हैं।
जी। जी, हाँ।
जब हम आएंगे इस अ, मतलब इस पावन धरती पर, ये साबरचक पंचायत में मुखिया बन के या मुखिया के रूप में, तो हम सभी जितना मतलब यहाँ के लोगों हैं लोग हैं वो मेरा गार्जियन है और गार्जियन मान के और बेटा समझ के हम इसमें हम यही समझेंगे कि हम बेटा हैं, हमको कर्म करना है और इनके लिए मतलब जो करना होगा, जो सुविधा होगा, जो सरकारी सुविधा होगा, हम हर चीज़ देंगे। आगे भी दिए हैं, पहले भी दिए हैं और आगे भी देंगे। ये मतलब वचन है मेरा और मेरा सिंबल में भी है, बहुत सा चीज़ है। ये जो सिंबल मिला है, ये सर्व, ये जो होता है वाहन, ये निजी है, आदमी पर्सनल इसको खरीदता है, लेकिन इसका काम है कि सार्वजनिक सार्वजनिक ढंग से काम किया जाए।
जी। जी। जी।
ये सभी लोगों को मंजिल तक पहुंचाता है।
जी।
इसी प्रकार जब हम मुखिया बनेंगे तो इसी की तरह हम टोटल आदमी, पूरे पंचायत मेरा जो परिवार है, इनको सार्वजनिक ढंग से, सार्वजनिक मतलब जो सुविधा होता है सरकारी, वो सब हम दिलाएंगे, आप निःशुल्क दिलाएंगे, किसी में कोई पैसा नहीं लगा। न तो इंदिरा आवास में पैसा लगेगा, न तो शौचालय में पैसा लगेगा, न तो वृद्धा पेंशन बनाने में पैसा लगेगा, न तो किसी का विधवा पेंशन बनाने में पैसा लगेगा, और न तो मतलब जो राशन कार्ड बनता है बस एफिडेविट का पैसा लगता है।
हाँ।
तो अभी जो हम बनाए हैं 340 परिवार को हम राशन कार्ड मतलब बनाए हैं, उसमें
हैप्पी डिफीट तो वकील बनाएंगे तो वो लग, लेगा ही लेगा, वो आपके अधिकार में नहीं है।
हाँ वो लगना है, हाँ वो मेरा अधिकार में नहीं है। लेकिन जो अभी हम ये राशन कार्ड बना चुके हैं 340 गो, और आयुष्मान भारत बना चुके हैं करीब करीब ग्यारह सौ उनहत्तर गो, ठीक है।
जी।
और वृद्धा पेंशन करीब करीब डेढ़ सौ बना चुके हैं, और माने बहुत सा है जो बना चुके हैं। वृद्धा पेंशन हो गया, विधवा पेंशन हो गया, अभी ई श्रम कार्ड बनवा रहे हैं, करीब करीब 500 कुछ आदमी को हम बनवा चुके हैं, मतलब ये लगने से पहले।
जी। आप अगर मुखिया बनते हैं तो सबसे पहला काम अपने आप अपने पंचायत में कौन सा काम करेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो हम यही काम करेंगे, शौचालय बने सबका, क्योंकि महिलाओं का जो इज्जत की बात आती है तो शौचालय का जोड़ा जाता है, शौचालय को जोड़ दिया जाता है कि अगर आपके घर में शौचालय है तो वो आपका इज्जत है, है ना।
जी जी। जी।
आदमी का शौचालय नहीं है ना तो थोड़ा सा दूसरे ढंग से आदमी देखते हैं। लेकिन मेरा जो प्रथम काम रहेगा इस पंचायत में कि शौचालय बने, वही अभियान हम चलाएंगे। आज क्या है कि दो अक्टूबर है, गांधी जयंती है, तो हम झूठ बोलेंगे नहीं, लेकिन हम जो लिखे हैं, जो हम वादा किए हैं सभी को, वो वादा पर एकदम हंड्रेड टेन परसेंट हम उतरेंगे, उसमें कोई काटेगा नहीं।
तो ये थे लोकप्रिय युवा नेता जितेंद्र कुमार जी और ये मुखिया प्रत्याशी हैं, अब की बार चुनाव लड़ रहे हैं, साबरचक पंचायत में अकबरपुर गांव के हैं। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप अपना कमेंट भी डाल दीजिए। नमस्कार।